हेलो गाइस विल्कम तो दे चैनल कैसे हैं आप सभी लोग आई होप आप सभी ठीक होंगे सो आज जो रीडिंग लेकर आई हूँ आप सभी क्लिक आए इस चैनल वेसे पे रीडिंग है जनल तरीकी से यह देखेगा आपके परसन के लिए क्या कुछ फीलिंग्स आ रही है आप को लेकर यहीं अनर्जी को चुक करूँँगे आप ewnэт あप और रिलेशंषिप आपका हो सकता है इन परसन के साथ में सो इनके के फीलिंग्स आपको लेकर राइफ नहों क्या कुछ महसूस कर रह है क्या क्या कुछ इनके मन में चल रहा है आपको लेकर इस पेज ऑफ सोट की नर्जी इस मेरे पास में नान ओफ पेंटिकल्स टैन ओफ सोट्स टैन ओव एंज सोट्स यहाँ पर जो एनर्जी इस देखरे में इन पर्सन के इस वक्त में किसी problem से किसी situation से बहर निकलने कि इनकी problem मुझे आपर जो situation है नजर आ रही कि जो person है इस वत किसी situation से किसी ऐसी problem में जो हैं बहुत जादा मुझे शायद लग रहा है past time में थे कोई ऐसी issues से इनकी life में जिससे यह person अपनी मन मताबिक एक जो है division नहीं ले पा रहे थे problems में अपने आपको महसूस कर रहे थे तो situation से मैं हम पर देख रहे हुए कि person जो है बहार निकलते हुए आ रहे है कोई ऐसी situation जिसमें यह person जो है बहुत साथ अपने उपर control महसूस कर रहे थे अपने पर burden महसूस कर रहे थे यह बट अब क्या हो रहा है चीज़े कि अब इन person ने situation को जो है control करना में शुरू कर दिया कि situation जो है इनकी life में issues को ना लेकर आए problems को ना लेकर आए sadness को ना लेकर आए so कोई situation मुझे इन person के साथ में जो है बनती हुई नज़र आ रही है टैन ओफ सूट्स की इनर्जीज है okay so 10 ओफ वेंस की इनर्जीज है night of सूट्स मुझे ऐसा है आपर ऐसी इनर्जीज मिर रहे कि जो person है अपने life में change को जाते है यह person अपने life में change लेकर आ रहे है और वो change मुझे आपर लग रहा है आपके favor में है कि शायद इन person अगर आपसे दूर चले गए थी क्योंकि मुझे लग रहा है यह person ने आपसे move on किया था रहे हैं सो कोई third party situation हो सकती है इनके life में जिससे बहार निकल रहे हैं स्वक्त जो शायद पास्ट में अपनों पर बहुत साथा जो है इनके favor में हैं आपके favor में हैं जो यह person चाहते हैं जो गएनके मुझे आप एग्रेसिव इनरजीस में मिल रहे हैं कि इन जो person है इस situation से आज बाहर निकल रहे हैं इस situation से जो हैं कहीं न कहीं दूर जा रहे हैं कोई third party situation हो सकती है यह फिर इनके life में कोई और issue है बट वो ऐसी ही इनको situation से बहार नहीं निकल पा रहे हैं इन्होंने शायद बहुत जादा जो है कहीं न कहीं अग्रेसिव नेचर दिखाया है फिर बहुत जादे person गुसा हो यह person अपने past में वापस जा रहे हैं पास्ट को बहुत जादा miss करना past की वारे में सोचकर emotional होना, रोना, याद करना So a situation मुझे in person की नज़र आ रही है क्योंकि परिसंप बहुत जादा मुझे लग रहा है उदास हो गए है बहुत जादाCr bac Station की जो आ रही है उदास होकर बैठने वाली आ गई है कि बहुत जादा इस वक्त ये परिसंप उदास हो रहे है दुखी हो रहे हैं, परिशान हो रहे हैं, एमोशनल हो रहे हैं और वापस जा रहे हैं अपने पास्ट में, वो पास्ट जो शायद इनको बहुत जादा अच्छा लगता है जब वो पास्ट जिसमें बहुत जादा इनको शायद शान्ती मिलती थी, एक हैपिनेस मिलती थी, तो से इनने डील किया है, अगर आप लोग के बीच में कोई no contact सून था, कोई no contact situation थी और आप इन person से contact नहीं कर पा रहे थे, इनकी सची भावनाओं को नहीं जान पा रहे थे, तो मैं याप पर देख पा रही हूँ कि इन person पिछले बीते कुछ टाइम में चैलेंजिंग इनर्जिस को अपने लाइफ में जो है फिल किया है सैडनेस बहुत साथ इनकी लाइफ में मुझे नजर आ रही कि बहुत साथ कुछ चीजों से ना यह परसन बाहर निकलने की बार-बार कोशिश कर रहे थे बार-बार कहीं ना कहीं जो है सकसेज नहीं मिल रहे थी अब फारेली जाकर यह परसन ने एक ऐसा डिसिजन लिया है या फिर सिच्वेशन से जो है परसन अब बाहर निकलते हुए नजर आ रहे हैं बाहर पास्ट के ऐसी कोई मेमोरी है जो बहुत सदा इनको जिसके बार में सोचकर यह परसन दुखी होते हैं परिशान होते हैं आपके और इनके पीछकर जो नो कॉन्टेक्ट है उसको लेकर भी इन परसन के मायनों मुझे टेंशन नजर आ रही है या फिर बहुत जादा ही परसन जो है इस ट्रस लेते हैं इस नो कॉंटेट के चलते हैं सो दा मून एट ऑफ कप्स फ्राव माइनर अरकाना से पॉर ऑफ कप्स क्वीन ऑफ कप्स ओकी सो टू ऑफ कप्स सो यहाँ पर मैं इनकी फीलिंग को देख पा रही हूं गाई पिल्कुल इनकी फीलिंग्स ना आपको लेकर लवली इनर्जी जा रही है पास्ट में ऐसा हो सकता है कि आप लोग के बीच में कोई मिसनस्टेंडिंग हो गई हो कुछ ऐसी प्राब्लम्स हो गई हो जिससे परसन आपसे दूर तो चले गए थे बर शायद ये अपने पास्ट को भूल नहीं पा रहे हैं तब ही तो ये परसन आज फिर से मैं देख रही हूं उट खड़े हुए है इतना सदा अदास होने के बाद भी परिशान होने के बाद भी कई ना कई उठ खड़े हुए है ये परसन अपने पास्ट के उस relation के लिए क्योंकि कुछ ना कुछ इन्होंने ऐसा महसूस किया है अपने पास्ट में जिससे इनको बहुत साधा कई ना कई पास्ट के बारे में जब परसन सोचते है तो उनको अपना पन महसूस होता है चाहते हैं तो आपके लाइफ में उसक्राइड हैं और अपने फ्यूचर के बारे में सोच रहे हैं and eight of cups की energies भी है किसी ऐसी situation से परसन मुझे बार बार यहाँ पर energies मिल रही है दूर जाते हुए नजर आ रहे हैं एक अलग ही अपनी life में जो है एक new beginning को कर रहे है so new beginning में इनके साथ में मुझे आप भी नजर आ रहे हैं कोई ऐसी new beginning अपनी life में परसन आप कर रहे हैं जिसमें आप दौनों का साथ मुझे नजर आ रहा है इनके life से कोई third party situation है तो वो चीज़े इनके सामने खुल कर सामने आई हैं इनके सामने कहने के चीज़े जो है बिल्कुल clarify हो गई है जिन चीज़ों में शायद उनको doubt था या फिर किसी ऐसे person पे बहुत ज़्यादा ने ट्रस्ट किया था जिन पर आवज जिनको लगता है कि मुझे trust नहीं करना चाहिए था मेरी गलती थी मेरी भूलती इस person के उपर trust करना इनके life में मुझे लग रहा है जायद बहुत ज़्यादा इन person ने problem से deal किया है बट उन चीज़ों से अब मुझे आप जब first energies and last energies आ रही है guys मैं इसको देख लेती हूँ मुझे लग रहा है इन energies से बहुत ही अच्छे तरीके से person मुझे निकलते हो नज़र आ रहे है so page of source की energies इनकी winning energies मुझे नज़र आ रही है यह cards है आप दोनों के relation के लियानिक की two of cups आप दोनों की reunion के लिए बौड़ी तेज़े से मुझे आप energy बिल रहे है कि शायद बहुत जादा आप लोग अगर reunion चाहते थे अपनी life में दुवारा से जो है इक होना चाहते थे फिर से अगर यह person चाहते थे कि दुवारा से वो चीज़े जो है इनकी life में comeback हो जाए वो happy moments इनकी life में comeback हो जाए जिनमें आप इनकी साथ में थे तो वो चीज़ों में अब यह person मुझे successful होते हुए नजर आ रहे है so guys यह energies हैं आपके person की Oracle energies देख लेती हूँ आपके relation को लेकर क्या कुछ आ रही है Oracle energies इस वक्त में आपके relation को लेकर so inner child and the faire spotting energies में पास में मिल रहे है so कोई मुझे लग रहा है कि आपके life में न कोई happy moment होने वाला है कोई ऐसा happy moment आने वाला है like child वारी energies होती है ज़ा बहुत सदा happy होने वाले हो खुश होने वाले हो मतलब बहुत सदा celebration moment ज़ो है बहुत ज़दा आपके life में आ रहा है और वो आपकी life में सिर्फ और सिर्फ इसी लिए आ रहा है यूँकि आपने बहुत सदा believe किया है अपने universe के उपर अपने उपर अपने person के उपर शायद बहुत सदा आपने जो hope रखे है आपने विश्वास रखा है so कही ना कही उसका जो reward मिलने का है आपको टाइम बहुत सदा नस्दीक आ चुका है so I hope आपके साथ में जो रीडिंग्स हैं guys रहा सुनीट हुई हो till the time take care and have a nice day